नमस्कार, rajesh sir classes में आपका स्वागत है। इस वीडियो में दूरी तथा विस्थापन के अंतर को बताया जाएगा। तो देखिए, दूरी और विस्थापन में अंतर, दूरी distance, विस्थापन displacement. पहला अंतर, किसी गतिमान वस्तु द्वारा तय किए गए पथ की लंबाई को दूरी कहते हैं। किसी गतिमान वस्तु द्वारा तय किए गए पथ की लंबाई को दूरी कहते हैं। गतिमान वस्तु की अंतिम तथा प्रारंभिक स्थितियों के बीच की न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। गतिमान वस्तु की अंतिम तथा प्रारंभिक स्थितियों के बीच की न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। अब देखिए, मान लीजिए एक एक वृत्ताकार पथ है, एक वृत्ताकार पथ है। मान लीजिए कोई वस्तु ए से चलती है, बिंदु ए से चलती है और बी पर पहुंचती है, तो जो इसका इसकी दूरी होगी, ये ये जो अर्ध वृत्ताकार पथ होगा, ये पूरी दूरी होगी। लेकिन जब विस्थापन की बात आएगी तो उसका विस्थापन क्या होगा, केवल ए बी। तो किसी गतिमान वस्तु द्वारा तय किए गए पथ की तय किए गए पथ की लंबाई को दूरी कहते हैं। अब इसमें क्या है, गतिमान वस्तु की अंतिम तथा प्रारंभिक स्थितियों के बीच की न्यूनतम दूरी। तो अंतिम अंतिम और प्रारंभिक, तो अंतिम प्रारंभिक स्थितियों के बीच की न्यूनतम दूरी क्या है, ए बी। तो ये तो ये जो आर्क है, चाप है, ये ए बी, ये तो दूरी होगी, लेकिन विस्थापन ए बी होगा। अब अगला अंतर है, दूरी एक अदिश राशि है। दूरी क्या है, एक अदिश राशि है, विस्थापन एक सदिश राशि। दूरी में कोई दिशा नहीं होती, विस्थापन में दिशा होती है। अब अगला है तीसरा अंतर, वस्तु द्वारा तय दूरी कभी भी शून्य नहीं हो सकती, अर्थात यह धनात्मक होती है, अर्थात यह धनात्मक होती है। विस्थापन धनात्मक, ऋणात्मक अथवा शून्य हो सकता है। अब ध्यान दीजिए, वस्तु द्वारा तय दूरी कभी भी शून्य नहीं हो सकती, अर्थात यह धनात्मक होता है। यह वस्तु है, मान लीजिए ए से चली और फिर ए पर पहुंच गई, तो दूरी तो इसकी परिधि हुई, दूरी ए से च, कोई वस्तु चली और फिर ए पे पहुंच गई, तो दूरी क्या होगी, मान लीजिए इसकी त्रिज्या क्या है, आर है, तो दूरी टू पाई आर यानी परिधि के बराबर होगा। लेकिन विस्थापन क्या होगा, विस्थापन पुनः इसी स्थान पर आ गया तो विस्थापन क्या हो गया? शून्य हो गया। यह कहने का अर्थ है कि दूरी सदैव धनात्मक, विस्थापन क्या होगा? धनात्मक, ऋणात्मक अथवा शून्य हो सकता है। अब ऋणात्मक कैसे होगा? इस दिशा में धनात्मक होगा तो ठीक बी ए दिशा में क्या होगा? ऋणात्मक होगा। अब अगला जो अंतर है देखिए, दूरी का मान विस्थापन से बड़ा अथवा दूरी के बराबर हो सकता है, कभी भी विस्थापन से छोटा नहीं हो सकता है। दूरी का मान विस्थापन से बड़ा अथवा इसके बराबर हो सकता है, कभी भी विस्थापन से छोटा नहीं हो सकता है। दूरी का मान जो विस्थापन से बड़ा ही होगा अथवा इसके बराबर होगा, ये कभी भी छोटा नहीं हो सकता। चित्र के माध्यम से आप समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए, विस्थापन यह है, सॉरी दूरी यह है, मान लीजिए ये यहाँ से यहाँ चला तो दूरी तो ये हो गया अर्धवृत्त, अर्धपरिधि, और विस्थापन ये भी तो हमेशा बड़ा रहता है, कभी इससे छोटा नहीं हो सकता है। और विस्थापन का मान दूरी से कम अथवा इसके बराबर। मान लीजिए कोई वस्तु यहाँ से P से Q तक चली, अब इसका विस्थापन और दूरी क्या है, दोनों बराबर है, लेकिन पुनः यहाँ आ गया तो दूरी यहाँ से यहाँ पहुँचा, फिर यहाँ, लेकिन विस्थापन कितना हुआ, केवल ये वाली स्थिति। अब अगला अंतर है, दूरी वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग पर निर्भर करती है। दूरी जो होती है, दूरी वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग पर निर्भर करती है और विस्थापन वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग पर निर्भर नहीं करती। वहीं उदाहरण ये जैसे ये दूरी इस पर निर्भर करेगी, अब विस्थापन इस पर निर्भर नहीं करेगा, ये केवल दिशा पर, ये न्यूनतम दूरी पर ही निर्भर करता है। नमस्कार।